हाई फ्रेंड्स, वेल्कम टू माई चैनल, क्या आप बता सकते हैं ऐसी कौन सी जगह है जहां आपने अपनी लाइफ के सबसे खुबसूरत पर बताए हैं, वो है घर, घर सिर्फ एट के चार दिवारे नहीं होती है, घर एक ऐसा खुबसूरत खजाना होता है, जिससे इस शब में बता पाना काफी मुश्किल है, शाइड इसलिए कहा जाता है कि ये पहले मकान था और अब ये घर बन चुका है, वैसे सजना सवरना टिप टॉप रहना सबको बहुत पसंद होता है, भई मस्त फिटिंग की कपड़े पहन कर घूमना किसे पसंद नहीं है, पर सच बताना इस दुनिया में सबसे ज़्यादा रिलेक्सिंग घर में पहनने वाला पैजामा ही होता है, एग्री और नॉट, कमेंट करके बताना वैसे देखा जाए तो यह घर ही है जो हमारी परस्नालिटी को बिल्ट करता है, यह हमारे मन को और दिमाग को एक दिशा देता है, सोचने का तरीका सिखाता है और हमारे मन को इस बात के लिए तयार करता है कि लाइफ में आने वाली कैसे भी situations को हमें कैसे handle करना है शायद आप भी मेरी इन बातों से सहमत होंगे तो चलिए घर से जुड़ी ऐसी ही बातों को हम सुनते हैं कविता के रूप में जिसे लिखा है मेरे favorite poet उमेश ने इस वीडियो के भी अन्त में मैं आपके साथ इस वीडियो में यूज होने वाले art form की history बताऊंगी और कुछ interesting facts को share करूंगी तो चलिए एक नई कविता सुनते हैं घर हमारा बना है तिनका तिनका जोड़कर लकडी का गठर हो या पत्थर छत हमारी ये च्छाओ की चाहे हो ये पक्की या कच्ची खुशियों का अमबार लगाए भर कर खड़ी हैं दिवारे इसकी इतनी मजबूती से जो बन कर धीरे धीरे मेहनत की रंगीन पुताई इन में आई उभर कर साथ सजावट देखे हैं फिर बहतो के घर गुल दस्ता अपना फूलों का धागों के बंधन से बंध कर महकाए खिड़की के बाहर फिर ये गुलमोहर बारिश की बूंदे जब गिती टप टप कर शोर मचाए सारे पंची हट कर फिर कानों में बचता गीत मधूर घर ये तब लगता है घर जब सब रहते हैं मिलकर चाहे हो ये गौरईया का घरोंदा अपने ही छट पर चिड़िया जब ये आंगन में जहचे करती है बच्चों की किलकारी सी लगती है संयोग कहां बनता है ये दृष्य देखने को न जाने कब किस सहर दर्वाजा डालो तुम दिवारों में लेकिन समहल कर आखित कब तक परदा रहता देखो फिर उतार कर पहले घर अपना नहीं उनका होता है बिटिया जब आती है अपनों को छोड़ कर सौभाग यहां फलता है इनके घर जल्दी मिलती नहीं उन्नती इतनी जाने किसका कितना चले व्यापार धीरे धीरे आगे बढ़कर घिस घिस कर ही बनता अपना मकान नीव इनकी एहसासों की इनको तोड़े ना कोई दरार चार दिवारी के भीतर जोड़े होंगे जो हर दिन खाली कमरों में भी सासों को ओड़े होंगे तुमने सूने पन की चादर छटा एक दिन हट जाएगी देखो अंधियारों की चादर बदल कर मैंने इस वीडियो में आप लोगके साथ miniature art form शेयर किया है और मैंने बनाया है miniature tray house हर art form के तरह इसके वह हिस्ट्री बहुत पुरानी है यह miniature art मणधकाली नि upac इस miniature art के जौनर में काफे चीज़े included थी जिसमें detailing पे focus किया जाता था इसमें painting इसकुल्प्चर और नकाशी वाले काम इंक्रूड़ेट थे यह आठ पीसिस इतने छोटे होते थे कि यह हतेली ब्या जाते थे इन आठ पीसिस की खुबसूरती को देखकर लोगों ने इसका यूज डेकुरेशन के रूप में करना शुरू कर दिया अब इससे जुड़े हुए कुछ fun facts में आपको बताती है इट संचूरी में यूरो के लोगों ने इन miniature art form का यूज करकर कुछ doll houses बनाएं जिससे वो अपने बच्चो को एक proper घर को कैसे maintain किया जाता है बच्चो को सिखाना शुरू किया और इट संचूरी के बाद 9th संचूरी में लोगों ने अपने wealth को शो करने के लिए अपने घरो का miniature बनवाना शुरू किया ताकि वो अपने पहचान में अपने रोस परोस में अपने wealth को शो कर पाए तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में